टुंडी प्रखंड के ओझाडीह गांव का विस्तृत इतिहास लेखक निलेश ओझा ने खोज, अनुसंधान और शोध के माध्यम से प्रस्तुत किया है। इस लेख में हम आपको ओझाडीह गांव के उत्थान, उत्पत्ति और सांस्कृतिक धरोहर के पीछे के कहानी को प्रस्तुत करते हैं। ओझाडीह गांव झारखंड राज्य के धनबाद जिले में स्थित है और इसका इतिहास बहुत गहरा है। इस गांव के उत्थान की कहानी विभिन्न राजाओं, सांस्कृतिक धार्मिकता और सामाजिक परंपराओं के साथ जुड़ी हुई है। लेखक ने खुद संबंधित स्रोतों, गजटियर, साक्षात्कार और अन्य विश्वसनीय दस्तावेजों पर आधारित इस लेख को विशेषज्ञता से तैयार किया है। इस लेख में हम आपको ओझाडीह गांव के गहरे इतिहास से जुड़े कई रोचक पहलुओं का पता चलेगा। लेखक ने गांव के वंशावलीकरण, प्राचीन जनजातियों के उत्थान, गांव की परंपराओं और क्रियाकलापों का वर्णन किया है। इसके साथ ही 1881 की जनगणना और मानभूमि में खतियान के इतिहास के बारे में भी अद्भुत जानकारी दी गई है। इस लेख के माध्यम से पाठकों को ओझाडीह गांव के अतीत की गहराइयों में खो जाने का अवसर मिलेगा। यह लेख एक नज़र में गांव के भूगोल, सांस्कृतिक विविधता और समृद्ध इतिहास को समझने में मदद करेगा। ओझाडीह गांव के प्राचीनतम समय से लेकर आज के दौर तक का सफ़र यहाँ उपलब्ध है, जिसे पढ़ने वालों को एक सामग्रीपूर्ण और अनूठा अनुभव मिलेगा। जेईसी पब्लिकेशन की नई पुस्तक टुंडी राज के अंतर्गत ओझाडीह का इतिहास अब अमेज़न और फ्लिपकार्ट पर उपलब्ध है। यह पुस्तक ओझाडीह के इतिहास पर आधारित है और इसे लेखक ने शोध कर लिखा है। इसमें टुंडी राज परिवार का संपूर्ण इतिहास और ओझाडीह गांव के उत्थान के पीछे के रोचक कहानियों को शामिल किया गया है। इस पुस्तक में आपको जयनगर राज और प्राड़ा के राज पहले राजा के बारे में जानकारी मिलेगी तथा पोखरिया मिशन, टुंडी के जमींदार और संथाल विद्रोह, मोहनाथ गांव में राजा का गढ़ और कतरास कानकुब्ज ब्राह्मण समाज में ओझाडीह के संबंध के बारे में भी रोचक जानकारी है। इसमें देव पहाड़ी मठ से संबंध, गांव के ऐतिहासिक धरोहर, नब्बे के दशक के विलुप्त होते ग्रामीण खेल और ओझाडीह सोलह आना का विस्तृत वर्णन भी शामिल है।
इस योग्य और विस्तृत पुस्तक की मूल्य है एक सौ निन्यानबे रुपये और इसमें तैंतीस परसेंट की छूट और फ्री डिलीवरी भी है। जल्दी से अपनी कॉपी खरीदें और ओझाडीह के इतिहास में एक अनूठी यात्रा पर निकले। धन्यवाद।